नमस्कार, primetv पर श्वेता के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम हेल्थ मंत्रा, जिसमें हम हर बार नए सेगमेंट पे बात करते हैं। पिछले सेगमेंट पे हमने बात की थी पोस्ट कोविड पर। आज हम नया सेगमेंट इनफर्टिलिटी लेकर आए हैं, जिसके लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं Dr.Prachi Agrawal, gynaecologist, Awadh hospital से। तो आइए सीधे बात करते हैं प्राची अग्रवाल से कि आज वो इनफर्टिलिटी पे हमें क्या बात बताने वाली है। सबसे पहले तो आपका welcome to our show ma'am.
Thank you, नमस्ते।
आज मैम हम लोग इनफर्टिलिटी हम लोगों ने एक सेगमेंट लिया है, तो इनफर्टिलिटी पे हम आज आपसे काफ़ी कुछ जानना चाहेंगे। तो सबसे पहले मैं जानना चाहूँगी कि पहले हम हमारे व्यूअर्स को आप हमें पहले डिफाइन करें कि इनफर्टिलिटी होता क्या है।
एक्चुअली इनफर्टिलिटी टर्म हम तब यूज़ करते हैं जब एक कपल, मैरिड कपल, वो शादी के एक साल तक नियमित रूप से ट्राई कर रहे हो, मतलब हफ्ते में तीन से चार बार साथ रहते हो, इसके पश्चात भी उन्हें बच्चा ना ठहरे, तब हम ये वर्ड लेकर आते हैं इनफर्टिलिटी। 80% लोगों को पहले साल हो जाता है अगर वो समय से साथ रहते हैं, 10% को दो साल में हो जाता है। बाकी जो 10% कैटेगरी है वो मेन हमारा स्टडी, मतलब वो हमारे पेशेंट्स रहते हैं।
अच्छा डॉक्टर, ये बताइए, जो इनफर्टिलिटी की हम जो बात कर रहे हैं कि इनफर्टिलिटी का जो अभी आपने डेफिनेशन बताया कि इस तरीके से मतलब लोगों में चार से छः महीने लोग साथ रहते हैं, उसके बाद भी अगर अगर उनको बच्चा नहीं होता है तो इनफर्टिलिटी के सिम्टम्स दिखते हैं। अच्छा, इनफर्टिलिटी के क्या लक्षण होते हैं, क्या किस तरीके से जज किया जाता है कि इनफर्टिलिटी के ये सिम्टम्स हैं?
इनफर्टिलिटी के सिम्टम्स आज सच, मतलब ये कोई सिम्टोमेटिक नहीं है। इसमें मेनली ये है कि आप साथ रह रहे हो, आपकी शादी को एक साल हो गया है, ऐसा मतलब इसको आप नहीं बोल सकते इनफर्टिलिटी के हस्बैंड कहीं रह रहे हैं दिल्ली में, वाइफ यहाँ रह रही है, महीने में एक बार आए, आपने बोला नहीं अब हमें डॉक्टर के पास जाना है because हमें कंसीव नहीं हो रहा है। नहीं, अगर आप एक साल साथ रहे हैं, हफ्ते में तीन चार बार आप साथ रह रहे हो, आप सेम सिटी में हो, तब एक साल तक प्रेगनेंसी नहीं हुई, तब इनफर्टिलिटी है। उसके बाद आप डॉक्टर के पास आते हो, then we evaluate our patients accordingly. फिर हम ये देखेंगे, फिर हमारी हिस्ट्री उस हिसाब, पेशेंट नहीं समझ पाता है कि उसको क्यों नहीं आया। अब हमारा ये रहता है कि भाई अब इसमें मेल का फैक्टर है कि फीमेल का फैक्टर है, फिर हम उस हिसाब से उसे कैटेगराइज करते हैं। मतलब this is that you need to see your doctor after one year of your marriage. अगर आपको नहीं कंसीव होता है तो maximum you can wait for two years, उसके बाद आपको आना है।
अच्छा डॉक्टर, ये जो इनफर्टिलिटी के लिए हम बात कर रहे हैं, तो क्या ये बेसिकली सिर्फ फीमेल्स में ही इनफर्टिलिटी है या हम मेल्स में भी देखी जा सकती है?
एक्चुअली ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन जो सालों से चला आ रहा है। अभी भी पेशेंट आज के ज़माने में भी आते हैं और यही बोलते हैं कि आ, इसको बच्चा नहीं हो रहा है, बेटा तो बिल्कुल ठीक है, बढ़िया है और यही कमज़ोर है, इसी को नहीं ठहरा। ऐसा नहीं है। Thirty to forty percent of the factors are because of male infertility. बचे हुए forty five percent to fifty five आप कहोगे फीमेल है और दस परसेंट केसेस में दोनों ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो males are equally responsible infertility के लिए एज फीमेल्स are.
अच्छा, इनका कोई बेसिकली कोई पर्टिकुलर कोई कारण होता है इनफर्टिलिटी के लिए?
इसमें ना हम अब इसे कैटेगराइज करेंगे कि मेल्स के अलग कारण होते हैं, फीमेल्स के अलग कारण होते हैं। अगर हम जैसे इसमें अगर हमारे पास एक पेशेंट आता है कि मैडम मेरे को ना आपसे इलाज कराना है और हमें बच्चा नहीं ठहर रहा, अब हमारा वहाँ से शुरू होता है कि हम मेल से we have a proper history, उसी से हम निकालते हैं। पहली चीज़ उसकी सोशल हिस्ट्री कि भाई आप तम्बाकू, गुटखा, शराब, सिगरेट, इनका भी सिग्निफिकेंट रोल है। फिर आपकी कोई दवाइयाँ, बीपी की दवा, दौरे की दवा या डिप्रेशन की दवाइयाँ, फिर आपकी डायबिटीज़ हो गया, फिर किसी तरीके का आप कैसा जॉब करते हैं ये भी इम्पोर्टेंट है। फिर जॉब में जो लोग बहुत गर्मी में काम करते हैं ना, they are also affected by infertility, बहुत जैसे कि भट्टी है, ये है, तो आप सोशल उनका वर्क हिस्ट्री लेते हो। फिर उसके बाद आता है, अब फिर उसके फीमेल्स में हमारा हिस्ट्री रहता है कि आपका एज क्या है, पहली शादी है, मेंसेस की रेगुलरिटी क्या है। आजकल बहुत कॉमन हो गया है कि दो दो महीने नहीं आ रहे हैं पीरियड्स, फिर दिस इज़ पीसीओडी. तो उनके डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में हम पुट करते हैं कि अब कोई बुखार की हिस्ट्री रही है तो उसके हिसाब से हमारे कारण हम लक्षण ढूंढते हैं क्या है।
अच्छा, अगर ये जो आपने जो भी आपने कारण या लक्षण के लिए जो आपने बात किया है, इसमें हम किस तरीके से बचाव कर सकते हैं, कैसे इनको सेव कर सकते हैं कि मतलब इस तरीके की चीज़ें जो हैं, जो इनफर्टिलिटी के जो सिम्टम्स अगर नहीं हैं और क्रिएट हो रहे हैं इन सब की वजह से, तो किस तरीके से हम उसको सेव कर सकते हैं?
जैसे इंडिया में ना एक बहुत बड़ा रीज़न अपने आप में है टीबी। अगर आपको कभी कोई हिस्ट्री रही है टीबी की या आपको लंबा बुखार रहा है, शाम को बुखार आना, खांसी रहना, तो इमीडिएटली you should contact, मतलब आपको टाइमली इंटरवीन करना चाहिए। अ, फिर किसी तरीके की कोई बीमारी है, कोई चीज़ें हैं, आप अपने डॉक्टर से ना छिपाएं। डिप्रेशन की दवा है, ये डायबिटीज़ अनकंट्रोल्ड है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों के लिए बहुत बुरा है। आपकी एज 35, जैसे आजकल दैट इज़ लाइक कि अब लेडीज़ की मैरिज एज भी लेट हो गई है। Age is equally very important in case of females. If you are thirty plus, कहीं ना कहीं it is going to affect you. आजकल तो एज ही 30 हो गई है मैरिज की, तो if you are thirty five plus तो हम कहते हैं सिक्स मंथ्स ऑफ मैरिज में भी अगर आप कंसीव नहीं कर रहे हो तो immediately see your doctor, that is good, क्योंकि एक एज के बाद आपकी एग क्वालिटी डिटोरिएट होने लगती है। तो अगर हम ये पेशेंट पॉइंट ऑफ व्यू से कहेंगे कि where you should focus more, तो आप बीमारियों के लिए तो कुछ नहीं कर सकते। अगर आपको अंदरूनी कोई बीमारी है, कॉन्जेनाइटल डिसऑर्डर्स होते हैं जैसे कि मेल्स में रहते हैं कि अनडिसेंडेड टेस्टिस है, कई सिंड्रोम्स हैं, कार्टाजेनर सिंड्रोम्स, उन सब के लिए तो कोई नहीं कुछ कर सकता। अगर आप कर सकते हैं तो अल्कोहल, स्मोक, आपका सिगरेट, इन सबसे दूर रहना है आपको। फीमेल्स में ये है कि if your periods are not regular तो आपको उसके हिसाब से अपनी लाइफस्टाइल है, डाइट है, सब कुछ चेंज करना है। मतलब if you are very sedentary lifestyle आप जी रहे हो तो it is going to affect you. आपको डेली एक एक प्रॉपर मील पैटर्न होना चाहिए, आपका डेली एक्सरसाइज रूटीन होना चाहिए, आपके पीरियड्स रेगुलर होने चाहिए। एक हेल्दी लाइफस्टाइल इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी, आप जैसे अभी मील पैटर्न की बात कर रही हैं कि एक प्रॉपर एक हेल्दी डाइट होना चाहिए मील पैटर्न के लिए, कि एक रेगुलर मतलब आप कोई भी अपना एक डाइट चार्ट वगैरह बनाएं। अगर हम डाइट चार्ट वगैरह बनाते हैं तो इसके लिए हमें अपने उसमें खान पान पे मतलब क्या चीज़ ध्यान देने वाली बातें होती हैं कि हम क्या चीज़ ध्यान दें जिस वजह से इस तरीके की चीज़ें ना हो पाएँ।
देखिए ये चीज़ ना आपको आजकल बहुत कॉमन हो गया है ओपीडी में। अगर हम इन्फर्ट की बात करें तो बीमारी आए उससे पहले बचाव के लिए मैं बोलूँगी, मतलब when you are in your teens, आप 20 साल के हैं, 21 साल के हैं, आप बिल्कुल अपनी लाइफस्टाइल पे ध्यान नहीं देते, कोई वॉक नहीं, कोई डाइट में मेनली आपका होना चाहिए, it should be rich in green leafy vegetables, it should be rich in almonds, मतलब प्रॉपर मिल्क हो, आपका दही हो, आपके ड्राई फ्रूट्स हो, कैलोरीज में बाहर का या फिर ये सब calorie rich food is never good. और सुबह आपने एक रूटीन बनाया कि आजकल मतलब आज बहुत ऐसे बच्चे आते हैं 16-17 साल के जिनके हम डायग्नोसिस बनाते हैं बड़े आराम से पीसीओएस, because उनके पीरियड्स रेगुलर नहीं है, कुछ नहीं है, रूटीन पूछो तो 10 बजे सो के उठ रहे हैं, 3 बजे सो रहे हैं, this all affects a lot. आपको अभी से ही अपना एक प्रॉपर पैटर्न होना चाहिए सो के उठने का और रात में सोने का, एक प्रॉपर मील्स होने चाहिए। बहुत calorie rich food is never good for you, it should be home made food हो, प्रॉपर उसमें हर चीज़ हो, न्यूट्रिटिव हो, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स आप कितना ले रहे हो, ड्राई फ्रूट्स इनटेक है, दूध का इनटेक है, ये सब बहुत इम्पोर्टेंट।
अच्छा डॉक्टर, जो आपने अभी रिच डाइट जो भी डाइट बताई है वो काफ़ी रिच है कि आलमंड आप यूज़ करें, ड्राई फ्रूट्स वगैरह आप अपने उसमें लें, लेकिन कुछ फैमिली जो ऐसे घर से बिलोंग करते हैं जो इन सब चीज़ों को, रिच डाइट को अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, उनके लिए आपका क्या सजेशन होगा?
देखिए अगर डाइट अपने में इम्पोर्टेंट है, मतलब you should have a good diet, ठीक है, आप नहीं ड्राई फ्रूट्स ले पा रहे, it's okay, मतलब you can not afford तो आप नहीं लोगे, लेकिन दूध लो, अगर दूध मिल पाए तो दूध में जो कैल्शियम है, विटामिन डी है, उसके लिए आप अदर रिच सोर्सेज, अगर मतलब विटामिन डी का एक अच्छा सोर्स एक वेजिटेरियन डाइट में तो आपका दूध ही आता है, कैल्शियम और विटामिन डी का। बाकी आप सोयाबीन्स वगैरह, अगर एक पुअर फैमिली है तो उसके लिए यही है कि at least you have a healthy lifestyle, कि आप सुबह वॉक कर रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं, अननेसेसरी बाहर के घी में बना हुआ खाना, पूड़ी कचौरी, इन सबको अवॉइड करें। बेसिकली मतलब जैसा भी आपकी अफोर्डेबिलिटी है, मूंगफली खाएं तो वो तो आप अपने हिसाब से डिसाइड करेंगे।
डॉक्टर ये बताइए कि आप अभी हम डाइट के रिगार्डिंग बता रहे हैं, अगर जो लोग इनफर्टिलिटी सर्वाइवर्स हैं, जो इनफर्टिलिटी हैं, तो क्या मतलब उनको पर्टिकुलर कुछ मेडिसिन्स आप उनको सजेस्ट करते हैं या इससे बचने के लिए कोई मेडिसिन सजेस्ट करते हैं कि ये मेडिसिन अगर आप यूज़ करेंगे, जैसे डाइट अगर कोई नहीं ले रहा है तो आप उनको क्या कोई मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं क्या?
एक्चुअली देखिए, there is a role of calcium का भी रोल है, विटामिन डी का भी रोल है। ये तो अपने आप में एक न्यूट्रिटिव डाइट हो गई, हाँ फॉलिक एसिड दे रहे हैं, बट इनफर्टिलिटी बेसिकली इन सब फैक्टर्स से नहीं है, वो कहीं ना कहीं आपकी एग क्वालिटी है। देखिए फीमेल में there are so many factors like egg quality, आपका एग कैसा बन रहा है, बन रहा है कि नहीं बन रहा है। फिर आपके जो इन्फेक्शंस हैं जैसे एंडोमेट्रियोसिस है, बहुत ज़्यादा क्रोनिकली आप इन्फेक्शंस आपको रहे हैं पेल्विस के, पीआईडी है, टीबी है, इन सबसे ट्यूब्स इन्फेक्टेड है, यूट्रस इन्फेक्टेड है या यूट्रस की कोई प्रॉब्लम्स है, फाइब्रॉइड है, they are the factors of infertility. तो उसके लिए according to the cause we treat. Medicines में तो वही रहता है कि हम calcium, vitamin D, folic, vitamin supplements कहते हैं कि लीजिए। कई बार आप विटामिन डेफिशिएंट हो तो it also affects to an extent, but it is not the treatment. Treatment तो accordingly we categorize and we treat patients. मतलब मैक्सिमम पेशेंट्स को अगर हम बेसिक लेवल पे इन्वेस्टिगेट करें, टाइमली वो हमसे आके मिलते हैं, तो उनको बहुत ज़्यादा इंटरवेंशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। बहुत कम परसेंट ऐसा है जैसे आईवीएफ या आईयूआई एक चीज़ होती है, आईयूआई और आईवीएफ का नीड पड़ता है।
जी मैम, ये जो आपने I V F and I U V, I U I या राइट, आई यू आई और आई वी एफ का जो आपने बताया, इसमें क्या डिफरेंस है?
IUI देखिए आईयूआई जो होता है इसमें हम हस्बैंड का सीमेन वॉश करते हैं, वी हैव द सेटअप, उसके लिए एक छोटा ही सेटअप रहता है, and then at the time of ovulation हम फीमेल में इंट्रायूट्राइन इंसेमिनेट करते हैं, मतलब डायरेक्ट हमारा एक चीज़ होती है उससे इंसेमिनेट करते हैं। इससे चांसेस ऑफ प्रेगनेंसी बढ़ते हैं उन लोगों में जिनमें हम स्टिमुलेट एग्स दवा से या उससे कर रहे हैं, जैसे पीसीओएस के पेशेंट्स हैं जिनमें सर्वाइकल फैक्टर्स हैं, मतलब सर्विक्स के लेवल पे इन्फेक्शन है या कहीं ना कहीं किसी कारणवश प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है, मेल में सीमेन काउंट जो है वो थोड़ा सा नॉर्मल से कम है, तो ऐसे केसेस में हम आईयूआई सजेस्ट करते हैं। कई बार अनएक्सप्लेन्ड कॉजेज है, नहीं हो रहा है तो आई, जैसे IUI I do at my setup और अच्छे रिजल्ट्स रहते हैं उसके कि आपको नहीं आ रहा है नॉर्मल उससे, तो हम आईयूआई में डायरेक्ट सीमेन प्रोसेस करते हैं, तो कंसंट्रेट करते हैं good sperms and we directly inseminate in uterus of a female. IVF में basically we identify the patients जिनको आईवीएफ की ज़रूरत है, मतलब आपकी एग क्वालिटी बहुत ख़राब है या आपको ट्यूबल फैक्टर्स हैं जिस वजह से अगर नली ही ब्लॉक है तो फिर कोई हेल्प नहीं कर सकता, तो आपको सिर्फ आईवीएफ हेल्प कर सकता है। जो ऐसे मेजर कॉजेज़ हैं तो उनमें हम आईवीएफ के लिए पेशेंट को प्लान करते हैं।
अच्छा डॉक्टर, अगर जो कुछ पेशेंट ऐसे हैं जो ट्रीटमेंट नहीं चाहते हैं एंड then medicine use नहीं करते हैं उसके लिए एक सेकेंडरी ऑप्शन आप क्या देते हैं? क्या मतलब कोई पर्टिकुलर एक्सरसाइजेस वगैरह आप उनको सजेस्ट करते हैं? मतलब किस तरीके से जो लोग ये भी नहीं चाहते हैं कि हमारा ट्रीटमेंट हो एंड ये भी नहीं चाहते हैं कि हम मेडिसिन, जो इन इन दोनों चीज़ों से बचना चाहते हैं।
तो फिर वो बीमारी भी उसी लेवल की हो। <laughs> मतलब कि आप ट्रीटमेंट सॉरी बचना चाहते हो तो आपकी बीमारी उस कैटेगरी में आनी चाहिए। मैंने बोला ना if you have a tubal factor nobody can help you except IVF. But हाँ, अगर आपके पीसीओएस कैटेगरी में आ रहे हो, मतलब आपको एग्स अच्छे नहीं बन पा रहे हैं क्योंकि आप ओवरवेट हो, आप डायबिटिक हो, क्योंकि आपको हार्मोनल इम्बैलेंस है, आपको थायराइड है, प्रोलैक्टिन है, in that cases if you go for regular exercises, if you go for yoga and all that, तो आप बिना ट्रीटमेंट के भी कंसीव करोगे। थायराइड गलत मैंने यूज़ किया, बट थायराइड में ट्रीटमेंट चाहिए कि आप थायराइड की दवा ले रहे हो, साथ में एक्सरसाइज कर रहे हो, तो it is going to help you. लेकिन अगर ओवरवेट हो, डायबिटिक हो, इनकी वजह से आप कंसीव नहीं कर रहे हो, तो फिर आपको इसमें एक्सरसाइजेस वगैरह बहुत हेल्प करते हैं। मतलब हम खुद ही कहते हैं कि अगर आप वेट लॉस करते हो महीने का, ठीक है नहीं कर पा रहे हो, दस किलो करने की ज़रूरत भी नहीं है, पर पाँच किलो कर रहे हो, एक प्रॉपर पैटर्न में आप वेट लॉस करते हो, तो it is very helpful for many patients.
अच्छा मैम, आप ये अभी हाँ आपने बोला एक्सरसाइजेस वगैरह के लिए, सर्जरी का डिसीज़न जो भी आप लेते हैं, किस टाइम पीरियड में, कौन से टाइम पीरियड में आप सर्जरी का डिसीज़न लेते हैं कि अब इनको सर्जरी का रिक्वायर्ड है और इस टाइम पे सर्जरी ही एक ऑप्शन है?
एक्चुअली सर्जरी हमारे इन्फर्ट में मेनली उन पेशेंट्स के लिए होता है जिनमें ट्यूब्स का हमें हम एक पहले टेस्ट करते हैं फीमेल में, दैट इज़ एच एस जी, जिसमें हम एक्सरा, एक लेमैन लैंग्वेज में कॉल it कि हमने आपका एक्सरा निकाला है ट्यूब्स का। अगर उसमें कोई ब्लॉकेज दिख रहा है, प्रॉब्लम दिख रही है, then we go for the laparoscopy, that is a gold standard for this procedure. फिर लैप्रोस्कोपी में कई पेशेंट्स में हम देखते हैं कि आपकी ट्यूब्स कैसी हैं, ओवरीज कैसी हैं, आपका सब कैसा दिख रहा है, कोई एडिशंस तो नहीं है, क्या फैक्टर्स हैं। तो ऑपरेशन बेसिकली उन पेशेंट्स में करते हैं जिनकी ओवरीज रिस्पॉन्ड ना करें, डिस्पाइट ट्रीटमेंट हम आपको दवा दे रहे हैं और आप नहीं रिस्पॉन्ड कर रहे हो, दैट इज़ ओवेरियन ड्रिलिंग एक प्रोसीजर होता है। सेकंड, अगर थोड़े बहुत एडिशंस हैं, ट्यूब्स ओवरी सब चिपके हुए हैं, तो उनको हम हटा देते हैं। एक बीमारी होती है एंडोमेट्रियोमा, अब बहुत आजकल लोगों को अवेयरनेस है, <laughs> तो एंडोमेट्रियोमा भी एक कैटेगरी है, उसमें if you are patient of endometriosis तो उसमें हम फुलगुरेशन करते हैं, थोड़ा बहुत उनको हटा देंगे। तो these are the basic procedures. Male में है कि ट्यूबल ब्लॉक्स हैं, तो फिर हम मेल uh, में अकॉर्डिंगली जब हमें आईवीएफ वगैरह करना होता है तो हम छोटे प्रोसीजर्स करते हैं।
डॉक्टर, आपने अभी जो कुछ टेस्ट के बारे में बताया कि इसके अलावा भी कुछ और टेस्ट होते हैं कि नॉर्मल एक टेस्ट होते हैं, क्योंकि आप जो ट्रीटमेंट करने जा रहे हैं, जो भी सर्जरी करने जा रहे हैं, उससे पहले और भी कुछ एक्स्ट्रा ट्रीटमेंट्स होते हैं, क्या आप ये जज करते हैं कि वो हाई ब्लड प्रेशर का तो पेशेंट नहीं है या समथिंग शुगर पेशेंट तो नहीं है, ऐसी चीज़ें भी क्या टेस्ट की जाती हैं?
बिल्कुल, जब पेशेंट पहली बार हमारे सेटअप में आएगा तो हम सीधे बड़ा नहीं सोचते, हम पहले because rare is always rare, हम बेसिक लेके चलते हैं। बहुत ज़्यादा पेशेंट्स ऐसे हैं जिन्हें बस बेसिक डायग्नोसिस की नीड होती है। तो बेसिक टेस्ट जो हमारे रहते हैं that is we call usually patients on day two of their periods. हम एक बेसिक स्कैन करते हैं, वी सी देयर, उसमें transvaginal sonography is the exact word for the ultrasound, जिसमें हम उसकी ओवरीज और यूट्रस देखते हैं। Then we patient आया तो हम उसका वेट देखते हैं, बीपी देखते हैं, हाइट देखते हैं। We calculate BMI of the patient कि भाई ये कितना ओवरवेट जा रहा है अपनी कैटेगरी से। फिर सेकेंड डे हमारा एक बेसिक फीमेल टेस्ट होता है, हम thyroid, prolactin, L H, F S H, A M H सब में ज़रूरी नहीं होता, because being a doctor मुझे ये भी देखना है ना, ऐसा नहीं हो कि पेशेंट आए और मैंने उसको सारी जांचें बता दी, तो वो चीज़ तो फिर हम कैटेगराइज करते हैं कि अभी हम इसका बेसिक थायराइड प्रोलैक्टिन करा लेते हैं। फिर अगर हमें लगता है कि एज ज़्यादा है या हमारे यहाँ स्कैन जैसा बोलता है उस हिसाब से हम ए एम एच कराएंगे, एल एच, एफ एस एच कराएंगे। फिर उसके बाद हम उसे स्टिमुलेशन देते हैं या हम उसका टेंथ डे और ट्वेल्थ डे एक क्वालिटी देखते हैं कि उसको एक फॉलिकल बनना चाहिए। फिर वो डे टेन इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, फिर उसके हिसाब से हिस्ट्रोसेल्पिंजोग्राफी और डे टेन टी वी एस हमारा ये एक बेसिक टेस्ट है, उसमें एक शुगर वगैरह भी हम इंक्लूड करते हैं, BP sugar on the first day patient comes. ऐसे ही मेल में जो बेसिक टेस्ट है that is semen analysis, वो ही मेन है मेल में कि हम आया पेशेंट, हमने सीमेन एनालिसिस उसको दो से तीन दिन के एब्सटिनेंस के बाद सजेस्ट करी एंड अकॉर्डिंगली ये हमारे बेसिक टेस्ट है। अब ये हमारे पेशेंट्स को कैटेगराइज करेंगे।
मैम आपने अभी आ, कुछ और चीज़ें भी जब आप बता रहे थे तो क्या ये डिप्रेशन के लिए भी आपने बोला था कि डिप्रेशन जिनको हो जाता है या बहुत ज़्यादा मतलब उनको मेंटली अगर प्रेशराइज होता है तो ये भी एक इनफर्टिलिटी का कारण बनता है?
हाँ, डिप्रेशन इक्वली इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे एंटी डिप्रेसेंट्स हैं जो मेल्स पे साइड इफ़ेक्ट्स कॉज करते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस में। दूसरी चीज़ है, जब आदमी डिप्रेशन में होता है तो उसकी ना डाइट अच्छी रहती है ना उसकी बॉडी अच्छी रहती है, उसका ओवर ईटिंग चल रहा है, वेट गेन चल, चल रहा है, तो इसमें मेंटल स्टेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारी चीज़ें हैं कि आप सही टाइम पे साथ नहीं रह रहे हो, आपका किसी चीज़ में मन नहीं लग रहा है, तो डिप्रेशन तो बहुत इंपॉर्टेंट है इनफर्टिलिटी के लिए।
मैम उसको रिवील करने के लिए भी कुछ आप उनको सजेशन देते हैं कि किस तरीके से रिवील कर सकते हैं? क्योंकि
बिल्कुल, उसके लिए हमारे पास मेडिसिन्स होती हैं, जैसे वो खुद ही बताता है। मेन इसमें हमारा पेशेंट से इंटरेक्शन, काउंसलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ये नहीं कि पेशेंट आया कि मैम हमें हो नहीं रहा और हमने उसे पैनल ऑफ टेस्ट ऑफर कर दिए। मतलब being a good doctor you should always know कि भाई हिस्ट्री क्या है, तुम्हारी प्रॉब्लम किस लेवल पे आ रही है। तो बहुत सारे ऐसे होते हैं कि हमारा टाइमिंग्स ठीक नहीं है, हम डिप्रेशन में हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली हम उसे ट्रीट करते हैं।
That means कि जो भी आपके पास इनफर्टिलिटी के रिगार्डिंग जो भी आपके पास पेशेंट आते हैं then first ये है कि आपका एक काउंसलिंग सेक्शन चलता है। काउंसलिंग सेक्शन में ये है कि अगर आप ये है कि अगर कुछ एक्सरसाइजेस से या डाइट से समथिंग अगर सही हो जाता है then after that आप उसको उससे भी अगर रिकवर नहीं करते हैं then आप सर्जरी के लिए उनको
बिल्कुल, सर्जरी तो लास्ट है इन्फर्ट में। We don't suggest कि आप पेशेंट आया नहीं कि लैप्रोस्कोपी करेंगे, ये करेंगे, बिल्कुल नहीं। पहले basic investigations, basic workup, then we go for any procedures that we have to do.
अच्छा मैम, कई बार ये चीज़ सुनने के लिए आता है कि आ, कुछ लोग फर्स्ट बेबी कंसीव कर लेते हैं, then after first baby के बाद उनको आ, उसके उसके बाद उनको इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम हो जाती है, सेकंड बेबी कंसीव नहीं कर पा रहे हैं। क्या मतलब ऐसा क्यों होता है? Is it possible कि
फर्स्ट बेबी के बाद आपको इन्फेक्शंस हो गए, आपने सेक्शन कराया, आपको एडिशंस बन गए, आपकी ट्यूब्स ख़राब हो गई, डिस्टॉर्ट हो गई एनाटमी, या फिर आपने हार्मोनल इम्बैलेंस आ गया आपकी बॉडी में, आपको थायराइड हो गया, आप ओवरवेट हो गए, आप डिप्रेशन में चले गए, तो they are again the causes for secondary infertility. आपको टीबी हो गया, तो ये सारे कॉजेज बन जाते हैं सेकेंडरी इनफर्टिलिटी के। ऐसे ही मेल्स में है कि आपका आपका वर्क प्रोफाइल गड़बड़ रहा, आपने बहुत ज़्यादा स्मोक, अल्कोहल इन सब के तरफ चले गए, that is again affect your quality. तो दोनों में ही हो सकता है।
अगर हम इसको सेकंड इनफर्टिलिटी को अगर हम लोग डिफाइन करें कि क्या और क्यों होती है, क्या होती है second infertility and क्यों होती है?
Secondary infertility is the term when you are trying after your first conception, चाहे वो फर्स्ट कंसेप्शन का आउटकम कुछ भी रहा हो, मीन्स आपको एबॉर्शन हुए या आपका बेबी सेवन मंथ्स में कुछ भी आउटकम रहा हो, आपको हुआ पूरे दिन का, बट फिर आप ट्राई कर रहे हो, एक दो साल हो गए, आपको नहीं कंसीव करा, then it comes under the category of secondary infertility.
अच्छा मैम, इस टाइम पे मुझे एक और चीज़ एक आ, आ, उसमें आ रही है, जैसे कुछ लोग ये है कि आफ्टर मैरिज कुछ प्रिकॉशंस लेते हैं, प्रिकॉशंस लिए जाते हैं कि हम एक साल बाद या दो साल बाद बेबी को हम प्लान करेंगे, तो क्या वो भी चीज़ें इफ़ेक्ट करती हैं? क्या उन चीज़ों से भी इनफर्टिलिटी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं?
बहुत ज़्यादा तो नहीं, बट हाँ टू सम एक्सटेंट। जैसे इंजेक्शंस लेते हैं, इसके डिपोट इंजेक्शंस आते हैं, तो वो थोड़ा सा आपका कई बार पेशेंट को, लेकिन ये है कि उनका इफेक्ट एक टाइम तक के लिए होता है कि आपका एमेनोरिया हो गया, कभी मेनोरेजिया, मतलब कभी पीरियड्स रोक देते हैं, फिर कभी आपको हेवी ब्लीडिंग हो गई, बट उनके जो इफेक्ट्स हैं यूजुअली ख़त्म हो जाते हैं एक साल में, छः महीने में, but not for the prolonged infertility. ऐसा कुछ नहीं है कि वो मेन कॉज हो सकते हैं।
डॉक्टर, इस इनफर्टिलिटी की क्या कोई पर्टिकुलर एज क्राइटेरिया होता है आ, कि इस एज ग्रुप के लोगों को ज़्यादा इनफर्टिलिटी होती है और इस एज के ग्रुप को नहीं होती है, क्या ऐसा है या कोई टाइम पीरियड या कोई एज इसमें?
टाइम पीरियड मैंने बोला ना, देखिए मेल में तो एज सच बहुत ज़्यादा टाइम का वो नहीं रहता है, बट फीमेल्स में क्योंकि एग क्वालिटी एज के साथ गड़बड़ होती है। मेल में भी होता है कि हाँ भाई आपका ज़्यादा एज रहेगा तो चीज़ें कहीं ना कहीं बॉडी अफेक्टेड होती है, बट फीमेल्स में यूजुअली थर्टी प्लस पे इफेक्ट आने लगता है, थर्टी फाइव प्लस पे काफ़ी आने लगता है। तो मतलब हम ये बोलते हैं if you are thirty five plus तो तो फिर सिक्स मंथ्स में ही आप आ जाओ कि अगर आपको सिक्स मंथ से आप प्रॉपर ट्राई कर रहे हो then go and see your doctor. और अगर थर्टी प्लस की कैटेगरी है तो भी मतलब अब हाँ थोड़ा कान खड़े हो जाने चाहिए कि this age group falls in the category कि आपको थोड़ा सा देखना पड़ता है, बिकॉज ओवेरियन क्वालिटी पे बहुत फ़र्क पड़ता है एज का। एज है, एएफसी है, मतलब आपका एग क्वालिटी एएफसी से आता है, ये सब चीज़ें रहती हैं।
अगर डॉक्टर हम सेकेंड इनफर्टिलिटी के ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो ये फर्स्ट इनफर्टिलिटी जो होती है सेम वही प्रोसीजर होता है या इसके लिए कोई और ऑप्शंस या
सेम बिकॉज डायग्नोसिस तो वही कॉमन चीज़ें तो वही लौट के आती है ना, तो प्रोसीजर्स तो वही रहते हैं कि क्यों हुआ, वही पैनल ऑफ टेस्ट रहता है, मैनेजमेंट भी उसी के अकॉर्डिंग होता है।
जी जी, thank you so much ma'am. बस आखिर में मैं आपसे चाहूँगी कि हमारे व्यूअर्स को एक मैसेज दें।
मैसेज मतलब because viewers are the wide category, तो बस यही रहेगा कि लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है आज के प्रेजेंट सिनेरियो में। We don't consider it important. Even मैं अपना ही एग्जांपल दूंगी तो I am not very good in that, क्योंकि इतना बिजी लाइफ है कि हम अपने लिए टाइम ही नहीं निकालना चाहते। बट अगर आप एक अच्छी लाइफ चाहते हैं तो अपने लिए टाइम निकालिए, अपना वॉक करिए, प्रॉपर न्यूट्रिशन लीजिए, बाहर की चीज़ों को अवॉइड करिए, they are in good for you. खुद कुक करिए, खुद अपने लिए चीज़ें, अपने लिए टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। So plan a good and healthy lifestyle, timely marriage भी इंपॉर्टेंट है और उसके बाद फैमिली प्लान करना भी इंपॉर्टेंट है। Don't wait for your thirty five to come and plan for the future things. So every step is important. Career भी इंपॉर्टेंट है, फैमिली भी इंपॉर्टेंट है, लाइफ भी इंपॉर्टेंट है, अपने लिए टाइम निकालना भी इंपॉर्टेंट है। This is the basic thing. Thank you.
Thank you so much ma'am. आज के हेल्थ मंत्रा में हमने इनफर्टिलिटी पर Dr.Prachi Agrawal से बात की, जिन्होंने हमें काफ़ी कुछ अधिक जानकारी हमें दी है, जिससे हमें उम्मीद है कि आपको काफ़ी सारे सवालों का जवाब आपको मिल गया होगा। तो आज के हेल्थ मंत्रा में बस इतना ही। और अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए prime tv.